हेलो दोस्तों, आप सभी का All About Socius में स्वागत है। और हम लोग अभी UGC-NET Paper-1 का जो रीजनिंग वाला पोर्शन है, Mathematical Reasoning वाला, उसको डिस्कस कर रहे हैं। तो ऑलरेडी हम लोग सीरीज़ के बारे में थोड़ा सा डिस्कस कर चुके थे, जिसमें कि प्राइम Number Series कैसी होती है उसके बारे में हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। आज जो है हम लोग डिफरेंस सीरीज़ के बारे में चर्चा करेंगे। डिफरेंस सीरीज़ क्या होता है, इसमें एक एक करके एक पर्टिकुलर अंतर पे नंबर दिए गए रहेंगे। मैं यहाँ पे लिख देती हूँ डिफरेंस सीरीज़। डिफरेंस सीरीज़ में क्या होता है, जैसे कि एक सीरीज़ हम लोग लेते हैं टू फाइव एट, इसमें आप लोगों को एक पैटर्न दिखाई दे रहा होगा, इलेवन फोर्टीन सेवनटीन, आगे हम लोग डॉट डॉट कर देते हैं। नेक्स्ट जो है वो ट्वेंटी थ्री है, फिर ट्वेंटी सिक्स है। तो यहाँ पे आप लोगों को अभी कुछ तो क्लियर हो रहा होगा कि कुछ तो इसमें एक पर्टिकुलर डिफरेंस है। जैसे कि दो और पाँच में तीन का अंतर है, तो अगर हम इसमें प्लस थ्री कर दें तो एट हो जाएगा। इसी तरीके से फाइव प्लस थ्री कर देंगे, इसमें तीन ऐड कर देंगे, जोड़ देंगे तो आठ हो जाएगा। इसमें प्लस थ्री कर देंगे तो ग्यारह हो जाएगा। इसी तरीके से ग्यारह में तीन जब जोड़ देंगे तो ये चौदह हो जाएगा। फिर चौदह में जब तीन ऐड करेंगे तो सत्रह होगा, और सत्रह में जब तीन ऐड करेंगे तो ये हमारा अगला नंबर जो है वो बीस हो जाएगा। और फिर जब हम इसमें प्लस थ्री कर देंगे तो यहाँ पे ट्वेंटी थ्री हो गया, तो तेईस और छब्बीस। इस तरीके से एक सीरीज़ है वो बनती है, कंप्लीट होती है। ऐसे ही थोड़ा कुछ भी और अलग तरीके से हो सकता है कि बढ़ते हुए नंबर के साथ आपको दिख जाए। जैसे कि ये तो एक एग्जाम्पल हम लोग समझ लिए, दूसरा एग्जाम्पल हम लोग देख लेते हैं। जैसे कि दिया है फोर्टी फाइव, पैंतालीस है, फिर अड़तीस, हम यहाँ पे डॉट डॉट कर दिए कि नंबर क्या होगा। उसके बाद से चौबीस, सत्रह, दस, फिर तीन। तो यहाँ पे आप लोग ये देख रहे हैं कि इसमें एक तो कुछ तो डिफरेंस दिख रहा है। अगर आप लोग मान लीजिए इधर से नहीं है तो इधर ही से देख लीजिए आप लोग, दस और तीन के बीच में सात का डिफरेंस है। अगर हम इसमें से माइनस सेवन करते हैं, सात घटा देते हैं तो ये नंबर मिल जाता है। ऐसे ही पैंतालीस में से जब हम सात घटाएंगे तो ये हमें अड़तीस मिल जाएगा। इसी प्रकार से जब अड़तीस में से यदि हम सात घटाएंगे तो यहाँ पे जो अगला नंबर है, यहाँ पे अगर हम सात घटा देते हैं तो यहाँ पे जो है वो इकतीस हो जाएगा। फिर यहाँ पे सात घटा देंगे तो चौबीस हो जाएगा, यहाँ सात घटाएंगे तो सत्रह हो जाएगा। तो इस तरीके से आप लोगों को एक पैटर्न दिखता है, जस्ट उसको हमें ढूंढने की ज़रूरत होती है। जहाँ आप लोगों को ईजिली लगे उधर में आप लोग क्विकली सोचिए कि यहाँ पे क्या पैटर्न दिख रहा है, और फिर उस तरीके से आप लोग एक जो Number Series है एक डिफरेंस के रूप में एक पर्टिकुलर अंतर के साथ जो मिलता है उसको आप लोग ईजिली सॉल्व कर सकते हैं। एक सीरीज़ जो आती है वो मल्टीप्लिकेशन सीरीज़ होती है, जैसे गुणात्मक सीरीज़ भी कहते हैं। तो यहाँ पे हम लोग अभी उसका भी कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं। मल्टीप्लिकेशन सीरीज़, तो इसमें क्या होता है कि हम कोई नंबर है और उसको हम लोग इस तरीके से रहेगा कि कुछ गुणा करके और फिर वो नेक्स्ट तक जाता है। तो जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर हम लोग यहाँ पे एक सीरीज़ को ले लेते हैं, टू सिक्स एटीन फिफ्टी फोर, यहाँ पे अगर हम मिसिंग नंबर देख लेते हैं और उसके बाद से नेक्स्ट नंबर है four eight six one four five eight, one four five eight. तो ये आप लोगों को एक सीरीज़ दिख रहा है। अब यहाँ पे मिसिंग नंबर क्या होगा ये हमें फाइंड आउट करना है। तो आप लोगों को ये दिख रहा है कि टू है और ये सिक्स है, तो दो टू का जब हम मल्टीप्लिकेशन करेंगे थ्री से तो सिक्स आ जाएगा, अर्थात दो तिहाई छः बोलिए या फिर टू थ्री जा सिक्स बोलिए। तो इसमें अगर हम इंटू थ्री कर देते हैं तो टू थ्री जा सिक्स या फिर दो तिहाई छः, आप लोग हिंदी में भी इजीली इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। वैसे ही छः तरीके अट्ठारह हो जाएगा, तो इंटू थ्री करेंगे तो अट्ठारह हो गया, अट्ठारह तिहाई चौवन हो जाएगा। चौवन तिहाई आखिर में क्या होगा, तो चौवन तिहाई जो है वो हम मल्टीप्लाई करके देखेंगे तो तीन चौको बारह तो दो हो गया और एक, और ये जो कैरी है वो एक बचा, और तीन पाँच पंद्रह और एक सोलह। तो ये यहीं पे आप लोग कैलकुलेट करके निकाल सकते हैं। फिर इसमें हम इंटू थ्री करेंगे तो फोर एटी सिक्स हो जाएगा, फिर हम इंटू थ्री करेंगे तो वन फोर फाइव एट हो जाएगा। तो इस तरीके से ये मल्टीप्लिकेशन सीरीज होता है। एक और हम लोग एग्जाम्पल इसमें देखेंगे, दो दो एग्जाम्पल देखते हुए चलेंगे। तो एक एग्जाम्पल और हम लोग देख लेते हैं, जैसे कि तीन, फिर बारह। ये भी इजी है, एक पैटर्न आप लोगों को एकदम इजीली दिख जाया करेगा कि आखिर में क्या है। यहाँ फोर्टी एट है, नेक्स्ट नंबर, उसके बाद से सेवन सिक्स एट, फिर थ्री जीरो, इस तरीके से जो एक सडन अचानक बढ़ता हुआ दिखता है तो आप लोगों को ये समझ में आ जाना चाहिए कि इसमें जो है वो गुणात्मक जो प्रोसेस है वो यूज किया गया है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि तीन में जब चार का गुणा करेंगे तो बारह हो जाएगा, बारह चौक को अड़तालीस हो जाएगा। ऐसे ही अड़तालीस में जब चार का गुणा करेंगे तो चार, तो चार बाटे बत्तीस, दो हो गया और तीन हाँ आप लोगों को हासिल या फिर कैरी मान लीजिए, और फिर चार चौक को सोलह और तीन सोलह सत्रह अठारह उन्नीस, तो ये हो गया एक सौ बानवे। तो यहाँ पे मिसिंग नंबर आप लोगों का बानवे हो गया। फिर इंटू फोर किए तो सेवन सिक्स एट हो गया, फिर इंटू फोर किए तो थ्री जीरो सेवन टू हो गया। तो ये तो था मल्टीप्लिकेशन। ओके, नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं डिवीजन सीरीज क्या होता है। डिवीजन सीरीज, डिवीजन सीरीज में क्या होता है कि भाग देके और निकलता है। तो इसमें आप लोग ये देखेंगे कि जो एक नंबर है वो या तो स्टार्टिंग से आप भाग दीजिए तो आगे कम होता जाएगा, या फिर इस तरीके से रहता है कि स्टार्टिंग में भी कम रहेगा और आगे लेकिन एक पर्टिकुलर भाग देने पे ही वो नंबर आता है। तो जैसे कि अभी हम लोग देखते हैं यहाँ पे एक एग्जाम्पल कि सीरीज़ एक है सेवन ट्वेंटी, सात सौ बीस, फिर उसके बाद से एक सौ बीस, फिर चौबीस यानी ट्वेंटी फोर, फिर सिक्स, फिर डॉट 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 और एक। तो ये एक नंबर है, आप लोगों को एक सीरीज़ मिल गया। अब इसमें हमें ये नंबर क्या होगा ये हम कैसे डिसाइड करेंगे, तो इसमें आप लोगों को ये पैटर्न दिख रहा होगा कि सेवन ट्वेंटी को किससे भाग देंगे आप लोग कि एक सौ बीस आएगा। यहाँ पे आप लोगों को दिख ही रहा है सडन नंबर्स जो हैं वो डाउन होते जा रहे हैं। तो यहाँ पे हम सेवन ट्वेंटी को किससे भाग देंगे तो एक सौ बीस आएगा। तो एक सौ बीस में हम या ये कहें कि आ, कितने का गुणा करेंगे तो सेवन ट्वेंटी आएगा। तो सिंपल सा यहाँ पे जब हम मान लीजिए कि छः से भाग देते हैं या फिर छः से गुणा करते हैं तो आप लोग जीरो को जस्ट ये दिमाग से उतार दीजिए। अगर मान लीजिए कि आप लोगों को पेन पेपर कम यूज करना है तो यहाँ पे आप लोग ये इमेजिन करिए कि ये ट्वेल्व है, यहाँ पे जो इकाई पे नंबर है उसको हम छोड़ देते हैं, एक बार के लिए भूल जाइए आप लोग। यहाँ पे आप लोगों को बारह दिख रहा है, यहाँ पे बहत्तर दिख रहा है, तो बारह छः बहत्तर। तो अगर हम छः से इसको डिवाइड करते हैं तो ये एक सौ बीस आ जाएगा।
यानी कि 120 में अगर हम 6 का गुणा करेंगे तो 720 होगा। 720 में यदि 6 से भाग देते हैं तो 120 आ जाएगा। तो ये बहुत ही इजी स्टेप है, यहाँ पे आप लोगों को ये मिल गया। नेक्स्ट नंबर आपका है 24। अब 24 कैसे आएगा, तो ये आप लोगों का अगर 5 से भाग दे देते हैं, अब आप लोग देखिए कि ये भाग तो दिया जा रहा है लेकिन इसमें भी आप लोगों को एक सीक्वेंस वाइज नंबर घटता जा रहा है। तो 5 से यदि भाग देंगे हम इसको तो ये 24 आ जाएगा। ऐसे ही अगर हम इसको 4 से भाग देते हैं, 24 डिवाइडेड बाई 4, तो छः चौको चौबीस, तो ये हमारा 6 आ जाएगा। अब अगर हम इसको 3 से भाग दे दें तो ये हो जाएगा हमारा 2, और इसको हम अगर 2 से भाग देते तो 2 एक कम 2 हो गया, तो ये अगला हो गया 1। तो इस तरीके से थोड़ा सा ध्यान देना पड़ता है कि आखिर में आ, पैटर्न क्या बन रहा है। थोड़ा सा क्विकली माइंड को दौड़ाना पड़ता है कि पैटर्न क्या बन रहा है, उसी के हिसाब से हमारी सीरीज जो है वो बनती जाती है। ओके, नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं N square series. N square series क्या होती है, इसको हम लोग देख लेते हैं। ये है एन स्क्वायर सीरीज। तो इसमें क्या होता है कि जो नंबर होता है वो अपने आ, खुद के नंबर का अपना खुद का स्क्वायर होता है। तो अभी जैसे एक सीरीज हम लोग फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे समझेंगे कि 1 है, फिर 4 है, फिर 9 है, 16 है, 25 है, 36 है, फिर कोई नंबर मिसिंग है और उसके बाद से 64 है या फिर 64 है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं एक का स्क्वायर एक होगा, यानी एक का स्क्वायर अर्थात एक का एक से जब गुणा करेंगे तो हम एक ही आएगा। तो वहीं पे दो का स्क्वायर चार होगा, तो दो का स्क्वायर जो है वो चार हो गया, तीन का स्क्वायर नौ होगा, चार का स्क्वायर यानी चार गुणे चार सोलह हो गया, पाँच का स्क्वायर यानी पाँच गुणे पाँच, तो जब पाँच गुणे पाँच करेंगे तो इसका उत्तर पच्चीस आएगा। ऐसे ही छः गुणे छः तो छत्तीस हो जाएगा, सात गुणे सात तो सात साते उनचास, तो यहाँ पे मिसिंग नंबर उनचास है, आठ अठाई चौंसठ, नेक्स्ट नंबर आ गया आप लोगों का। तो इस तरीके से आप लोगों को कोई सीरीज़ दिख सकती है जिसमें आप लोग क्लियरली यहाँ पे आंसर फाइंड आउट कर सकते हैं कि हाँ इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। वैसे ही एक और हम लोग एग्जाम्पल देख लेते हैं। तो जैसे कि अगर मान लेते हैं एक सीरीज़ दिया हुआ है कि जीरो है, फिर चार है, फिर सोलह है, फिर छत्तीस है, फिर चौंसठ है, फिर हम डॉट डॉट करते हैं और उसके बाद से एक सौ चौवालीस है। तो ये आप लोगों को एक सीरीज़ दिख रही है। तो यहाँ पे आप लोगों को ये आ, समझ में आ रहा होगा कि जीरो का स्क्वायर जो है जीरो इंटू जीरो तो जीरो ही होगा। नेक्स्ट जो है वो दो का स्क्वायर है, तो दो का स्क्वायर दो दूनी चार हो गया, दो का जो स्क्वायर है वो चार हो गया। ऐसे ही चार का स्क्वायर है तो सोलह हो गया। फिर छः का स्क्वायर तो छः छः के छत्तीस। ये देखिए आप लोग जो इवन नंबर है उसका स्क्वायर यहाँ पे आप लोगों को दिख रहा है, अर्थात हम जो कि दो से इवन नंबर कौन सा होता है जो कि दो से विभाजित हो सकता है, तो दो, दो का स्क्वायर, चार का स्क्वायर, छः का स्क्वायर, फिर यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं आठ का स्क्वायर, तो आठ अठाई चौंसठ हो गया। फिर उसके बाद से दस का स्क्वायर, तो दस दहा में सौ। अगर हम दस के स्क्वायर की बात करें अर्थात दस का स्क्वायर मतलब दस गुणे दस। एकदम बेसिक से मैं समझा रही हूँ कि अगर आप लोगों को ये भी नहीं पता है कि स्क्वायर कैसे निकालते हैं या क्या है, तो भी आप लोगों को एकदम क्लियरली यहाँ पे पता चल जाएगा। स्क्वायर का मतलब ही होता है कि अगर हम दो के स्क्वायर की बात कर रहे हैं मतलब दो को दो बार गुणा कर दिया गया है, तो दो गुणे दो, तो ये इसका उत्तर आ गया चार। वैसे ही चार का स्क्वायर का मतलब ये है कि चार को हमने दो बार मल्टीप्लाई कर दिया, तो चार गुणे चार, तो ये हो गया सोलह। तो इस तरीके से हम इजीली इस तरीके का भी पैटर्न जो देखने को मिलता है उसको फाइंड आउट कर सकते हैं। नेक्स्ट जो है वो n square minus one series होता है। N square minus one series, जैसे आप लोग अभी एन स्क्वायर सीरीज देखें वैसे ही n square minus one series होता है। और इसमें क्या होता है, एन स्क्वायर होगा और उसमें से एक घटा दिया जाएगा, तो इस तरीके से n square minus one series होता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल हम लोग देखेंगे जीरो फिर तीन, अभी आप लोग एन स्क्वायर सीरीज में रहा होता तो ये चार होता, लेकिन एन स्क्वायर माइनस वन हो गया तो उसमें से एक घटा दिए तो तीन हो गया। ऐसे ही नेक्स्ट नंबर जो है वो आठ है, अगर हमारा एन स्क्वायर सीरीज होता तो ये नौ होता, फिर पंद्रह। तो इस तरीके से आप लोगों को क्लियरली समझ में आ जाएगा कि हाँ ये सीरीज जो है वो क्या है। पंद्रह के बाद पच्चीस, सॉरी चौबीस, उसके बाद से पैंतीस, वन मिनट मिस्टेक हो गया, ये तो हमने एन स्क्वायर ही बना दिया सीरीज, ओके पैंतीस हो गया, फिर अड़तालीस, फिर तिरसठ, आगे डॉट डॉट लगा देते हैं। यहाँ हम ये देखेंगे कि अगर हमारा, आप लोग एन स्क्वायर सीरीज को याद रखिए तो एन स्क्वायर में जीरो इंटू जीरो जो होता है वो जीरो होता है। Zero into zero minus one तो भी हमारा जो है ये जीरो है। ये हमारा आ, ये जो अगर मान लेते हैं सपोज, नहीं सॉरी ऐसा नहीं कर सकते क्योंकि वो जीरो माइनस वन हो जाएगा तो माइनस वन में चला जाएगा। यहाँ पे हमने मान लिया कि पहला नंबर जो है वो जीरो है, हमने स्टार्टिंग किया जीरो। क्यों मैं बोली, क्योंकि एन स्क्वायर माइनस वन में हम लोग इसको रखते हैं, एन स्क्वायर माइनस वन में अगर हम जीरो को सपोज रखते हैं एन की जगह पे तो जीरो इंटू जीरो जो है और माइनस वन, तो इसका आंसर ये हो जाएगा जीरो इंटू जीरो है और zero minus one, zero minus one का मतलब माइनस वन हो जाएगा। तो ये यहाँ पे एप्लीकेबल नहीं है, अप्लाई नहीं करेंगे। लेकिन पहला नंबर चूंकि जीरो है, इसके बाद से हम लोग सीरीज देखेंगे इसका पैटर्न क्या कहता है। तो जीरो है, जीरो के बाद से हमें तीन दिख रहा है, तो हम टू का स्क्वायर कर लिए। जब टू का स्क्वायर करेंगे तो टू स्क्वायर माइनस वन के पैटर्न में इसको रखेंगे। टू का square means two into two equals to four और यहाँ पे माइनस वन, तो फोर माइनस वन हो गया थ्री। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं अगला नंबर थ्री है। वैसे ही हम फोर का हाँ फोर का स्क्वायर करेंगे, सॉरी यहाँ पे जीरो हुआ, फिर टू का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर, मैं थोड़ा सा बोलने में कंफ्यूज हो गई। Okay, three square minus one हम कर देंगे तो यहाँ पे हम देखेंगे कि ये जो है नाइन हो जाएगा, थ्री इंटू थ्री तो नाइन हो जाएगा, माइनस वन तो ये हो जाएगा एट। वैसे ही जब फोर का स्क्वायर माइनस वन करेंगे तो ये हो जाएगा सिक्सटीन माइनस वन तो ये हो जाएगा पंद्रह। तो इस तरीके से आप लोग देखेंगे कि जो स्क्वायर है उससे एक कम है, जैसे पाँच पच्चीस पच्चीस होगा तो पच्चीस पच्चीस माइनस एक कर दिए तो हम चौबीस हो गया। फिर छः छः छत्तीस होता है, छत्तीस में से एक घटा देंगे तो हम पैंतीस हो गया। फिर यहाँ पे आप लोगों को seven into seven minus one जब कर देंगे तो सात सत्ते उनचास होता है, फोर्टी नाइन, और उसकी में से एक घटा देंगे तो फोर्टी एट हो जाएगा। फिर eight into eight minus one करेंगे तो आठ अठाई चौंसठ हो गया और चौंसठ में से एक निकाल देंगे तो तिरसठ हो जाएगा। वैसे ही अगर नौ की बात करें तो नौ नवा इक्यासी हो जाएगा, nine into nine minus one तो नौ नवा इक्यासी हो गया और उसमें से एक घटा देंगे तो इक्यासी में से एक निकालने पे आंसर अस्सी हो जाएगा। तो सीरीज इस प्रकार से कंप्लीट हो जाएगी। तो ये तो हो गया n square minus one series. अब हम लोग n square plus one series क्या होता है, n square plus one series. तो जैसे कि अभी हम लोग एक घटा रहे थे वैसे ही यहाँ पे एक ऐड करेंगे। तो यहाँ पे अगर आप लोग एक एग्जांपल से समझते हैं, जैसे कि सीरीज़ का पहला नंबर दो है, फिर पाँच है, फिर दस है, सत्रह है, छब्बीस है, सैंतीस है, डॉट डॉट, फिर उसके बाद से अगला नंबर पैंसठ है। अब इसको समझेंगे हम लोग। तो जैसे दो है तो हमने क्या किया, एक का स्क्वायर लिया, एक का स्क्वायर हमने किया तो एक का स्क्वायर और प्लस वन, पहला हम लोग कंडीशन देखेंगे। तो एक का square a one into one plus one, तो ये हो जाएगा एक और एक दो, एक में एक का गुणा करेंगे तो एक ही आएगा, तो एक और एक जो है वो दो हो जाएगा। वैसे ही टू स्क्वायर प्लस वन कर देंगे तो दो दूने की चार हो जाएगा, two into two plus one, तो यहाँ पे दो दूने की चार और एक पाँच हो गया, तो ये आप लोगों को नेक्स्ट नंबर मिल गया। वैसे ही तीन का स्क्वायर प्लस वन कर देंगे तो three into three plus one, तो तीन तिरी के नौ और एक दस हो गया। वैसे ही four into four square plus one कर दिए तो ये हो जाएगा कि चार चौको सोलह और सोलह एक सत्रह हो गया। वैसे ही पचिया पच्चीस, five into five plus one, तो पचिया पच्चीस एक छब्बीस हो गया। फिर six into six plus one, तो छः छः एक छत्तीस और एक सैंतीस हो गया। फिर नेक्स्ट नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, तो seven into seven plus one, तो सात सत्ते उनचास और इसमें एक ऐड कर देंगे तो ये यहाँ पे हो जाएगा पचास। तो ये आप लोग इसी तरीके से जस्ट आप लोगों को सीरीज जो है वो फाइंड आउट करना होता है, तो आप लोग ध्यान रखिएगा। वैसे ही आठ का अगर हम लोग देख लेते हैं तो एट इंटू एट और प्लस वन, तो आठ अठाई चौंसठ और एक पैंसठ, तो ये सीरीज जो है वो आप लोगों की कंप्लीट हो गई। तो इस तरीके से ये n square plus one series होता है। अब यहाँ पे थोड़े से और भी हम लोग देख लेते हैं, कुछ सीरीज़ के पैटर्न होते हैं, जैसे कि सेम इसी बेस पे हम देखेंगे n square plus n series होता है। अब n square plus n series क्या होता है, तो एन जो नंबर होगा उसका हम स्क्वायर करेंगे और उसमें फिर उतना ही नंबर ऐड कर दिया जाता है। तो जैसे कि यहाँ पे एक सीरीज हम लोग देख लेते हैं, जीरो फिर दो फिर छः बारह बीस तीस, फिर हम डॉट डॉट करते हैं और नेक्स्ट नंबर है छप्पन। तो ये कुछ आपको पैटर्न दिख रहा है, इसमें हमें देखना है कि ये मिसिंग नंबर जो है वो क्या है, फाइंड आउट करना है। पैटर्न देखते हैं तो जीरो हो गया, उसके बाद से हम क्या करेंगे, कि जीरो स्क्वायर, यहीं पे हम देख लेते हैं जीरो, तो जीरो स्क्वायर प्लस जीरो तो क्या हो गया, ये नंबर आ गया जीरो। उसके बाद से हम देखेंगे वन स्क्वायर नेक्स्ट के लिए वन स्क्वायर प्लस वन, चूँकि n है और ये भी n है तो हम n बराबर वन मान लेते हैं, तो n स्क्वायर और प्लस वन, तो वन का स्क्वायर वन ही होगा और प्लस वन, तो ये हो गया दो। तीसरा देख लेते हैं सिक्स के लिए, तो टू स्क्वायर प्लस टू, तो यहाँ पे दो का स्क्वायर जो है इसको हम क्या लिखेंगे, दो गुणे दो और प्लस दो, तो दो दो दूनी की चार हो गया, ये चार हो गया दो गुणे दो और प्लस दो, तो ये हो गया छः। तो इस तरीके से ये नंबर हमारा निकल गया। फिर वैसे ही तीन का है तो तीन तिरी के नौ और प्लस तीन, थ्री इंटू थ्री प्लस थ्री, तो तीन तिरी के नौ और तीन बारह हो गया। फिर वैसे ही चार गुणे चार प्लस चार, तो चार चौको सोलह और प्लस चार बीस हो गया। फिर हम थर्टी के लिए अगर हम देख लें तो पाँच गुणे पाँच तो पच्चीस पच्चीस हो गया, अब प्लस पाँच ऐड कर दिया तो पच्चीस पाँच तीस हो गया। वैसे ही नेक्स्ट सीरीज़ क्या बनेगी, तो नेक्स्ट सीरीज जो है छः गुणे छः प्लस छः, तो छः छः के छत्तीस हो गया और छः बयालीस हो गया। वैसे ही नेक्स्ट जो है वो सात गुणे सात और प्लस सात हो गया, तो सात सात उनचास और सात छप्पन हो गया। तो ये n square plus n series है। सेम इसके अपोजिट में अगर हम देखेंगे तो एक सीरीज और बनती है, वो है एन स्क्वायर माइनस एन, जितना का हम मल्टीप्लाई किए स्क्वायर निकालें और उसी नंबर को हम उसमें घटा देंगे, तो ये n square minus n series होती है। इसको हम लोग समझते हैं कि ये आ, कैसा होता है, तो एक एग्जाम्पल से हम लोग समझेंगे। जैसे कि अभी हम लोग देखते हैं, एक सीरीज देख लेते हैं। अगर मान लीजिए कि हम निकाल लेते हैं, हम लोग खुद ही निकालेंगे, वन मिनट। जैसे कि अगर हम लोग मान लेते हैं, यहाँ पे एग्जाम्पल तो नहीं दिया है, ठीक है, हम लोग अपने तरीके से इसको एक बार समझते हैं कि हम लोग खुद सीरीज़ बना लेते हैं। जैसे कि जीरो है तो जीरो का स्क्वायर माइनस जीरो कर देंगे तो आएगा जीरो। उसके बाद से वन है तो वन स्क्वायर माइनस वन ये भी आएगा जीरो। तो हम यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, हम सीरीज जब भी देगा हो सकता है इसको स्केप कर दे, या फिर हो सकता है दो दो जीरो आप लोगों को देखने को मिले सीरीज में, तो ऐसा नहीं होगा। इसलिए हो सकता है कि एक पहला जो है उसको स्केप करके और नेक्स्ट वाला ये इसको मेंशन करेगा। फिर हम आप देखेंगे कि टू स्क्वायर माइनस टू हो जाएगा। तो दो दूनी के चार हो गया, two into two minus two, तो ये हो जाएगा चार और मैं उसमें से दो निकाल देंगे तो दो हो गया। तो सीरीज यहाँ पे अब हम लोग बना लेते हैं, जैसे कि जीरो होगा फिर दो होगा, जैसे कि आप लोग इसके पहले वाले में देखे थे। अभी हम यहाँ पे देखते हैं कि जीरो था, दो था, छः था। अभी हम लोग यहाँ पे देखते हैं कि सीरीज़ कैसे बन रहा है। तो जीरो है, दो बना, इसके बाद से आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं एन स्क्वायर में अगर हम मान लेते हैं कि यहाँ पे दो रखे फिर तीन रखे तो तीन का स्क्वायर और माइनस तीन हो जाएगा। तो यहाँ पे तीन तिरी के नौ हो गया, three into three minus three, ये हम लोग सीरीज़ खुद बना रहे हैं कंडीशन को अप्लाई करके। तो तीन तिरी के नौ हो गया और माइनस तीन हो गया, तो ये क्या हो जाएगा, इसके बाद से छः हो जाएगा, तो ये हो गया छः। तो ओके, तो इस तरीके से आप लोग अगला नंबर जो है वो छः मेंशन करेंगे। फिर उसके बाद से हम लोग देखेंगे कि वन मिनट, हाँ, इसके बाद से आप लोग चार को अप्लाई करिए, तो चार स्क्वायर माइनस चार, तो चार चौको सोलह, चार गुणे चार माइनस चार, तो यहाँ हो जाएगा चार चौको सोलह और माइनस चार हो जाएगा, तो सोलह में से चार निकाल देंगे तो ये हो जाएगा बारह। तो ये सीरीज जो है वो बन जाएगी बारह। तो इस तरीके से हम जो मिसिंग नंबर है, सपोज अब बारह ही मिसिंग नंबर होता तो फिर हम पाँच के लिए देखते हैं। अगर सपोज यही मिसिंग नंबर ऐसे दे दिया जाए, पाँच के लिए देखेंगे तो पाँच स्क्वायर माइनस पाँच कर देंगे तो पाँच या पच्चीस हो गया और माइनस पाँच हो गया, तो ये हो जाएगा बीस। तो यहाँ पे आप लोगों को दिखेगा ये हो जाएगा बीस। तो इस तरीके से एक सीरीज़ जो है एन स्क्वायर माइनस एन की सीरीज़ बन जाती है। तो ओके, ये तो हो गया n square plus n square minus n square plus n की सीरीज़ या फिर एन स्क्वायर माइनस एन की सीरीज़। नेक्स्ट हम लोग एक क्यूब में आता है जो जिसे हम क्यूब का मतलब होता है कि जब हम उसको तीन बार मल्टीप्लाई करते हैं तो n cube, one minute, n cube का अर्थ क्या होता है, n into n into n. तो ये जो सीरीज होता है इसमें नंबर्स आपको दिखेगा कि सडन मतलब कि चेंज होते जाते हैं, अचानक बड़े होते जाते हैं। तो आखिर में कैसे होते हैं, जैसे कि एक सीरीज हम लोग देखते हैं, एक है, फिर आठ है, फिर सत्ताईस है, फिर चौंसठ है, फिर एक सौ पच्चीस है, फिर दो सौ सोलह है। मैं जस्ट आप लोगों को यहाँ पे फॉर एग्जांपल कुछ बता दे रही हूँ, इसी बेस पे आप लोग आगे के क्वेश्चंस जो हैं वो सॉल्व कर सकते हैं। तो नेक्स्ट नंबर क्या होगा, यहाँ पे आप लोग एन क्यूब का मतलब मैंने आप लोगों को समझा दिया है कि जो भी नंबर है उसको तीन बार मल्टीप्लाई करना है। तो ये है, तो अभी वन को हम निकालते हैं, वन का क्यूब। तो वन को चाहे जितनी बार आप गुणा करिए आपको एक ही दिखाई देगा। तो एक गुणे एक गुणे एक बराबर जो है वो एक ही आएगा। तो ये है वन का क्यूब जो है वो वन ही है। उसके बाद से हम टू का क्यूब देख लेते हैं। तो दो गुणे दो गुणे दो, अब हम लोग गुणा करके निकालते हैं, दो दूनी के चार और चार दूनी के आठ। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं दूसरा नंबर जो है वो दो का क्यूब है, टू का क्यूब है, ये वन का क्यूब है, ये जो है वो तीन का क्यूब है। कैसे, तीन गुणे तीन गुणे तीन, तीन तिरी के नौ, तिरी सत्ताईस, तो ये हो गया सत्ताईस। ऐसे ही ये चार का क्यूब है, कैसे, चार गुणे चार गुणे चार, तो चार चौक को सोलह, चौक को चौंसठ। वैसे ही ये पाँच का क्यूब है, पाँच या पच्चीस, पाँच एक सौ पच्चीस, तो ये एक सौ पच्चीस हो गया। वैसे ही ये छः का क्यूब है, छः छः के छत्तीस और गुणे छः जो हो जाएगा दो सौ सोलह हो जाएगा। वैसे ही सात का क्यूब, नेक्स्ट नंबर जो है वो सात का क्यूब होगा। तो यहाँ पे हम लोग देखते हैं सात गुणे सात गुणे सात बराबर क्या होगा, तो सात सात उनचास हो गया और गुणे सात करेंगे तो ये आ जाएगा तीन सौ तैंतालीस। तो ये हमारा नेक्स्ट मिसिंग नंबर जो है वो तीन सौ तैंतालीस था। तो ये हो गया करेक्ट आंसर। तो ये एक इसी तरीके से आप लोग पैटर्न सोच सकते हैं। आप सपोज मान लीजिए कि एक है यहाँ पे, तो ये एक ना हो के बल्कि ये दो हो जाए। यहाँ पे आप लोग अगर सपोज करिए कि एक दो हो जाए ये सीरीज में, तो यहाँ पे आप लोगों को एन क्यूब प्लस वन का सीरीज दिखेगा, एन क्यूब प्लस वन का सीरीज, क्योंकि एन क्यूब का मतलब वन हुआ और इसमें एक जोड़ दिए तो दो हो गया। वैसे ही नेक्स्ट जो नंबर है, मैं यहाँ पे रुकिए आप लोगों को यही समझा देती हूँ, थोड़ा सा हम लोग समझ लेते हैं। ओके, अगर एन क्यूब प्लस वन का जो सीरीज होगा उसमें कैसे हम सेम इसी सीरीज में कैसे चेंजेस आ जाएंगे वो समझेंगे हम लोग। तो एन क्यूब प्लस वन, तो वन का क्यूब जो है वो वन ही होगा, उसमें जब एक जोड़ेंगे तो ये दो हो जाएगा, पहला नंबर जो है वो दो में बदल जाएगा। ऐसे ही अगर हम टू का क्यूब करते हैं तो आठ आता है, इसमें एक और जोड़ देंगे तो नौ हो जाएगा। फिर तीन के क्यूब का बरा जो है वो सत्ताईस है और उसमें जब एक जोड़ देंगे तो अट्ठाईस हो जाएगा। फिर ये चौंसठ की जगह पैंसठ हो जाएगा, आठ अट्ठाईस चौंसठ और सॉरी दो दूनी के चार और सॉरी चार चौको सोलह चौको चौंसठ। तो इस तरीके से चार का जो क्यूब है, चूँकि आप लोग इसको माइंड मत किया करिएगा क्योंकि कंटिन्यूअस जब हम लोग बोलते हैं तो कुछ जो वर्ड्स होते हैं वो इधर उधर हो जाते हैं। तो मैं इतना बिलीव करती हूँ कि आप लोगों को मैं बोलती हूँ तो आप लोग उसका सही मीनिंग समझ के और ख़ुद आगे को बढ़ जाएंगे, क्योंकि आप लोग ऐसा तो है नहीं कि हाँ समझ में नहीं आता है, समझ में तो आप लोगों को सब कुछ आता है, बस ये है कि हाँ आप लोगों का भी एक रिवीजन हो जाता है। तो इसके लिए मैं माफ़ी चाहती हूँ क्योंकि कंटिन्यूअस चूँकि इतना ज़्यादा बोलना होता है तो कभी कभार ऐसा होता है कि वर्ड लटपटा जाते हैं और आगे पीछे ऐसा कुछ वर्ड निकल जाता है, तो आप लोग उसको खुद रिकरेक्ट करके और आगे बढ़ जाया करिए। ओके, तो ये चार चौको सोलह चौको चौंसठ हो गया, लेकिन इसमें प्लस वन जब करेंगे तो ये चौंसठ की जगह पैंसठ हो जाएगा। ऐसे ही जस्ट इसमें इस सीरीज़ में चूँकि एन एन क्यूब का ये सीरीज़ है और इसमें बस हम प्लस वन कर रहे हैं तो ये एक सौ छब्बीस हो जाएगा, ये दो सौ सत्रह हो जाएगा, ये तीन सौ चौवालीस हो जाएगा। तो ये आप लोग एन क्यूब प्लस वन का सीरीज़, नीचे जो दिख रहा है वो एन क्यूब प्लस वन का सीरीज़ है, यहाँ पे आप लोगों को एन क्यूब का सीरीज़ दिख रहा है। तो इस तरीके से ये कुछ सीरीज़ के पैटर्न हैं जो कि आप लोगों को पता होना चाहिए। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग जो लेटर सीरीज़ है उसको डिस्कस कर लेंगे। तो उम्मीद है कि आप लोगों को जो भी एग्ज़ाम UGC-NET का आने वाला है उसके लिए थोड़ा बहुत हेल्प होगा हमारे समझाने से। और यदि आप लोगों को लेक्चर पसंद आते हैं तो आप लोग लाइक किया करिए, कमेंट करके ज़रूर बताया करिए, हमें अपने दोस्तों में शेयर किया करिए। धन्यवाद।